Hi friends, welcome to my channel. Friends, आज की वीडियो में हम देखेंगे Angel One में आप moving average indicator किस तरीके से लगा सकते हो, डिफरेंट डिफरेंट टाइम फ्रेम के ऊपर क्या इफेक्ट होता है और किस तरीके से अलग-अलग सेटिंग होती है मूविंग एवरेज की, ये सारी डिटेल्स हम देखने वाले हैं। तो जो लोग चार्ट देख के ट्रेडिंग करना पसंद करते हैं उनके लिए ये वीडियो बहुत ही खास होने वाला है। तो जैसे कि आप देख रहे हैं Angel One का जो वेब इंटरफेस है मैंने यहाँ पे ओपन किया है। आप एप्लीकेशन के ऊपर भी सेम प्रोसेस फॉलो कर सकते हो, तो कोई दिक्कत नहीं आएगी। वेब इंटरफेस हो या फिर कोई आपका एप्लीकेशन हो Angel One का, तो सेम आपको प्रोसेस फॉलो करनी है अगर आपको मूविंग एवरेज इस्तेमाल करना है। तो जैसे कि आप देख रहे हैं, कोई भी आप यहाँ पे चार्ट पहले सेलेक्ट करो, जैसे कि L T, Infosys, Nifty, bank Nifty, कोई भी चार्ट आपको सेलेक्ट करना है और उसके ऊपर आपको इंडिकेटर लगा देना है। तो यहाँ पे मैं पहले स्टॉक के ऊपर एक चार्ट आपको ओपन करता हूँ इन्फोसिस का और उसके ऊपर एक इंडिकेटर मूविंग एवरेज का लगा के दिखाता हूँ। दो तरीके के मूविंग एवरेज आप यहाँ पे लगा सकते हो और एक होता है सिंपल मूविंग एवरेज, एक होता है एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज। दोनों में यहाँ पर आपको इस्तेमाल करना दिखा दूंगा। सबसे पहले तो चार्ट हमने यहाँ पे ओपन कर दिया है, आप देख सकते हो चार्ट यहाँ पे ओपन है। इसको थोड़ा सा बड़ा कर लेते हैं। ये जो पॉप आउट विंडो है इसको आप सिलेक्ट कर सकते हो और ये चार्ट आपका अगले विंडो में ओपन हो जाएगा, अगले टैब में ओपन हो जाएगा और ये चार्ट इस तरीके से आपको बड़ा दिखाई देगा। यहाँ से भी आपको बाय सेल का ऑप्शन यहाँ पे मिल जाता है, तो अगर आपको चार्ट देख के बाइंग और सेलिंग करना है तो ये भी आप कर सकते हो। अब फिलहाल तो यहाँ पे कुछ ड्राइंग की है, उसको पहले हम थोड़ा डिलीट कर देते हैं और उसके बाद आपको यहाँ पे टाइम फ्रेम सेलेक्ट करना है। जो भी टाइम फ्रेम के आप ट्रेडिंग करते हो, जो भी टाइम फ्रेम के ऊपर आप ट्रेडिंग करते हो, वो टाइम फ्रेम आपको सेलेक्ट करना है। सबसे पहले तो हम डेली चार्ट के ऊपर देखते हैं, तो हम डे सेलेक्ट करेंगे और उसके बाद इंडिकेटर्स में जाएंगे। अब जैसे मैंने कहा कि दो प्रकार के मूविंग एवरेजेस होते हैं, एक होता है सिंपल मूविंग एवरेज। तो सिंपल यहाँ पे आप मूविंग एवरेज ऐसे लिख दे तो यहाँ पे आपको बहुत सारे मूविंग एवरेज के ऑप्शन मिलते हैं। अब जो सिंपल मूविंग एवरेज होता है वो सिर्फ मूविंग एवरेज इस नाम से आपको मिलता है और एक्सपोनेंशियल जो होता है वो उसके आगे एक्सपोनेंशियल यहाँ पे लिखा होता है। पहले सिंपल मूविंग एवरेज लगाना देखते हैं, उसके बाद एक्सपोनेंशियल देखेंगे। सिंपल मूविंग एवरेज आप लगा दोगे तो इस तरीके का आपको विंडो ओपन हो जाता है। मेन चार्ट के ऊपर आपको ये लगाना है। लेंथ यहाँ से आप डिसाइड कर सकते हो, यानी कि 20 का मूविंग एवरेज हो गया, 200 का मूविंग एवरेज हो गया, 100 का मूविंग एवरेज हो गया या फिर 50 का मूविंग एवरेज हो गया। आपके स्ट्रैटेजी के हिसाब से आपको मूविंग एवरेज यहाँ पे सिलेक्ट करने होते हैं। बाकी यहाँ पे कुछ भी चेंजेस आपको नहीं करने हैं। सोर्स में क्लोज ही रखना है, ऑफसेट ज़ीरो रखना है और स्मूथिंग लाइन SMA ही रखना है। अगर आपको कलर चेंज करना है तो आप यहाँ से कलर चेंज कर सकते हो। जैसे कि यहाँ मुझे रेड कलर चाहिए तो मैं यहाँ पर रेड कलर सेलेक्ट कर दूंगा। तो ओके मैं अगर कर दूंगा तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये जो रेड कलर की लाइन है, सिंपल मूविंग एवरेज की लाइन यहाँ पे प्लॉट हो गई है और हमने 50 डे का सिंपल मूविंग एवरेज यहाँ पे सिलेक्ट किया है। तो आसानी से आप यहाँ पे सिंपल मूविंग एवरेज सिलेक्ट कर सकते हो और हालांकि सिंपल मूविंग एवरेज और जो भी एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज है उसका काम क्या होता है, बेसिकली हमें एक मार्केट की टेंटेटिव डायरेक्शन के बारे में मूविंग एवरेज से पता चलता है। मूविंग एवरेज ये एक लैगिंग इंडिकेटर है। ऐसा मार्केट में माना जाता है कि मूविंग एवरेज के नीचे अगर कोई प्राइस रहेगी तो वो स्टॉक बेरिश होता है और उसके ऊपर अगर रहेगी तो वो बुलिश स्टॉक होता है। जैसे कि आप यहाँ पे देख रहे हैं 50 मूविंग एवरेज के नीचे ये बेरिश काम कर रही है और 50 मूविंग एवरेज के ऊपर ये बुलिश काम कर रही है। मूविंग एवरेज एक सपोर्ट और रेजिस्टेंस का भी काम करता है। अगर मूविंग एवरेज के नीचे प्राइस होगी तो वो रेजिस्टेंस का काम करेगा, जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हैं इस एरिया में रेजिस्टेंस का काम कर रहा है, और प्राइस अगर उसके ऊपर है तो वो सपोर्ट का काम करेगी। तो आप यहाँ पे देख रहे हैं यहाँ पे सपोर्ट लिया है, यहाँ पे थोड़ा गैप रख के सपोर्ट लिया है। तो एक प्रकार से सपोर्ट और रेजिस्टेंस के लिए मदद करता है मूविंग एवरेज, ऐसा हम यहाँ पे मान सकते हैं। अब ये तो हो गया सिंपल मूविंग एवरेज। अब सिंपल मूविंग एवरेज क्या होता है कि मान लीजिएगा 50 दिन का हमने यहाँ पे डेटा लिया है, 50 दिन का मूविंग एवरेज पकड़ा है, तो 50 दिन जो है वो यहाँ पे क्लोजिंग प्राइस पकड़ेगा 50 कैंडल का, प्रीवियस 50 कैंडल्स का। अभी डे का चार्ट है तो 50 दिन हो गया। अगर हम यहाँ पे टाइम फ्रेम चेंज कर देते हैं, 15 मिनट कर देते हैं, तो प्रीवियस 50 कैंडल्स जो है उनका पूरा एवरेज निकलेगा, उसको डिवाइडेड बाय 50 होगा और उसके बाद जो प्राइस आएगी वो यहाँ पे आपको सिंपल मूविंग एवरेज पे पता चलती है। तो ये बेसिक सिंपल कैलकुलेशन है। अगर हम एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज लगाते हैं तो क्या डिफरेंस है ये भी देख लेते हैं। तो इंडिकेटर्स में हमें जाना है और फिर से एक बार मूविंग एवरेज यहाँ पे टाइप करना है और एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज आपको सिलेक्ट करना है। अब इसका कलर भी हम रखेंगे, इसका कलर हम ग्रीन रख देते हैं, जो भी आपको पसंद है वो कलर रख दो। और जो लेंथ है वो अभी 50 कर लेते हैं, क्योंकि हम डिफरेंस देख रहे हैं सिंपल और एक्सपोनेंशियल में क्या है। एक्सपोनेंशियल में क्या होता है कि जो रिसेंट के डेज होते हैं, यानी कि प्रीवियस 50 कैंडल्स अगर हम देख रहे हैं 15 मिनट की कैंडल के ऊपर, तो रिसेंट के जो कैंडल है उसको ज़्यादा वेटेज दिया जाता है और प्रीवियस जो कैंडल होते हैं, जो पुराने कैंडल होते हैं, उनको थोड़ा कम वेटेज दिया जाता है। तो ये थोड़ा सा डिफरेंस होता है, तो आप यहाँ पे सिलेक्ट कर सकते हैं। तो अब आप देख रहे हो यहाँ पे ग्रीन कलर की लाइन हमारी एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज है और रेड कलर की लाइन सिंपल मूविंग एवरेज है। अब सिंपल मूविंग एवरेज और एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज का क्रॉस ओवर कभी मत यूज़ करना, क्योंकि ये दोनों सेम ही काम करते हैं। तो डिफरेंस इतना ही है कि जो सिंपल मूविंग एवरेज है उससे थोड़ा ऊपर के साइड में हमें यहाँ पे एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज दिखा रहा है। मतलब जो सपोर्ट और रेजिस्टेंस हम देख रहे हैं यहाँ पे, वो थोड़ा बहुत यहाँ पे जो वेटेज है उसकी वजह से चेंज हो जाता है। तो वरना तो दोनों एक ही लेवल पे चल रहे हैं, तो डिफरेंस इतना बड़ा कुछ है नहीं। आप एक्सपोनेंशियल के साथ प्रैक्टिस करते हो, आपकी स्ट्रेटजी एक्सपोनेंशियल के साथ है तो आप एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज भी यूज़ कर सकते हो। अगर आपकी स्ट्रेटजी सिंपल मूविंग एवरेज के साथ है तो सिंपल मूविंग एवरेज भी आप इस्तेमाल कर सकते हो। तो ऐसा कोई बड़ा डिफरेंस नहीं है, बड़ा कोई इशू नहीं है। तो इस तरीके से आपको Angel One के चार्ट के ऊपर क्या करना होता है, मूविंग एवरेजेस लगाना होता है। सेटिंग में जाके आप इसके जो लेंथ है, जो पीरियड है वो चेंज कर सकते हो। जैसे मैं यहाँ पे 100 कर देता हूँ तो 100 पीरियड का सिंपल मूविंग एवरेज लग गया। एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज का भी सेम आपको चेंजेस करने होते हैं। तो ये बहुत लोगों को पता नहीं होता, बेसिक सी चीज़ है, लेकिन कंफ्यूज हो जाते हैं कि किस तरीके से मूविंग एवरेज लगाना है, किस तरीके से उसे चेंज करना है। इसके लिए मैंने एक छोटा सा वीडियो आपके लिए बनाया है। I hope आपको वीडियो अच्छे से समझ में आ गया होगा कि Angel One के चार्ट के ऊपर मूविंग एवरेज कैसे लगाते हैं। मूविंग एवरेज के ऊपर एक स्ट्रैटेजी मैं बहुत जल्दी लेके आऊँगा आपके लिए, ताकि आपको ट्रेड लेने में भी आसानी हो जाए। तब तक स्टे ट्यून, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलना, और कमेंट में आपको और कौन से ऐसे Angel One के फीचर्स के बारे में वीडियो चाहिए इसके बारे में ज़रूर बता देना। धन्यवाद।